हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन के बाद का प्रोसेस क्या रहेगा, जैसे कि फ़ीस कैसे पे करनी है, फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड कैसे करने हैं, इन्वायरमेंट डिटेल कैसे चेक करें, क्या फील करें उसमें, ये सारा जो प्रोसेस है हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं जानता हूँ लेट आ रही है, लेकिन this video is on demand. Reappear form के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं उसके लिए आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसी आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाती है उसके बाद यूनिवर्सिटी आपको यूज़र नेम और पासवर्ड प्रोवाइड करवाती है। देन आपको लॉगिन पे क्लिक करना है, इसमें आपको यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करना है। देन लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे हमारे पास ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। फ्रेंड्स, लॉगिन के बाद जो हमारा सबसे फर्स्ट स्टेप होता है वो होता है फ़ीस पे करने का। फ़ीस आप ऑनलाइन भी पे कर सकते हैं और ऑफलाइन भी। ऑफलाइन के लिए आप इंडियन पोस्ट ऑफिस के चलान पे क्लिक करेंगे, ये चलान देख सकते हैं। चलान कैसे पे करना है फ्रेंड्स, ये ऑफलाइन प्रोसेस है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ऑनलाइन ही फ़ीस पे करें। ऑनलाइन फ़ीस पे करने के लिए click here to pay fee online पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं प्रोसेसिंग होने में थोड़ा टाइम लेगा। फ्रेंड्स, फ़ीस पे करने के लिए आपके पास ऑप्शन होते हैं State Bank debit card, other bank debit card, UPI या फिर नेट बैंकिंग। आप किसी के भी थ्रू अपनी फ़ीस पे कर सकते हैं। मैं स्टेट बैंक को डेबिट कार्ड के थ्रू करके दिखाता हूँ आपको। इस पर क्लिक करेंगे, Confirm पे क्लिक करेंगे, अगेन Confirm पे क्लिक करेंगे। देन हमें अपने कार्ड की डिटेल फिल करनी है और पे पे क्लिक करके हमारी जो फ़ीस है सक्सेसफुल पे हो जाएगी। फ्रेंड्स, मैं आपको एक टिप देता हूँ। फ्रेंड्स, जैसे ही आपकी जो फ़ीस है सक्सेसफुल होती है, आप 15 से 20 सेकंड वेट करें, जो पेज होगा वो ऑटोमेटिकली बैक चला जाएगा। आपको लॉग आउट करके अगेन लॉगिन करना है। और अगर आपकी जो फ़ीस है फिर भी Confirm नहीं होती तो आप click here to confirm fee पे क्लिक करेंगे। फ़ीस Confirm होने के बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करते हैं हमारे पास ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। इसमें आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन हमारी पहले हो गई थी, फ़ीस भी हमने पे कर दी है। जैसे जैसे हमारा प्रोसेस कंप्लीट होता रहेगा, जो ये आप स्ट्रिप देख रहे हैं ये कलर्ड होती रहेगी। जैसे ये इंटरफेस ओपन होता है आपको स्क्रॉल करना है और सेम एज कॉरस्पॉन्डेंस पे टिक करना है। देन स्क्रॉल करेंगे, आपको एक बार जो अपनी डिटेल आपने फिल करी है वो चेक कर लेंगे। सब्जेक्ट वगैरह जो आपने रीपेयर के सब्जेक्ट हैं वो चूज़ सही करे हैं, फॉर्म में कोई मिस्टेक तो नहीं। अगर फ्रेंड्स कोई मिस्टेक होती है तो आपको यूनिवर्सिटी कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। देन चेक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास फ़ोटोग्राफ और जो सिग्नेचर हैं ऑलरेडी शो हो जाते हैं। आपको अपने फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर दोबारा से अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। और देन फ्रेंड्स आपके पास अदर इन्फॉर्मेशन में जो सबसे फर्स्ट ऑप्शन आता है वो आता है have you apply for revaluation. आपने रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था जिस सब्जेक्ट में आपने रीपेयर अप्लाई करी है, अगर आपने किया तो, तो येस कर देंगे, अदरवाइज़ नो पे रहने देंगे।
और नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास ब्लाइंड एंड परमानेंट डिसेबिलिटी, इस पर नो कर देंगे। और जो नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है डिस्क्वालिफिकेशन का, इसे भी नो ही रहने देंगे। देन फोर्थ एंड लास्ट हमारे पास ऑप्शन है, क्या आप इन्वायरमेंट एग्ज़ाम में क्वालिफाइड हैं? अगर आप हैं तो येस करेंगे, अदरवाइज़ नो पे रहने देंगे। अगर आप येस पे टिक करते हैं, येस पे क्लिक करने के बाद जो आपकी डिटेल है वो, वो आपको फिल करनी होगी। इन्वायरमेंट रिजल्ट कैसे चेक करना है फ्रेंड्स, उस पर मैंने वीडियो पहले से बना रखी है, आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। और जैसे ही आप अपनी अदर इन्फॉर्मेशन सेव करते हैं तो आप देख सकते हैं student information has been updated, now you can download your form. Form download कैसे करना है, आपके पास ये लिंक होगा, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक here to print और डाउनलोड योर फॉर्म, इस पर क्लिक कर देंगे और जो आपका फॉर्म है वो आप अपने पास सेव करके रख लीजिए। फ्रेंड्स, ये फॉर्म आपको कहीं भी सबमिट नहीं करवाना, ना ही यूनिवर्सिटी में ना ही कॉलेज में। यूनिवर्सिटी ने मेंशन कर रखा है स्पेशली, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, जिससे भी आप अप्लाई कर रहे हैं अपने डेस्कटॉप या फिर मोबाइल से, आप उसमें सेव करके रख लीजिए पीडीएफ फाइल को। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना, लाइक करना, चैनल को SCRIBE करना। अगर कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करना।